Hello everyone and welcome to OnlyIAS. Current affairs revision series में आर्ट एंड कल्चर का ये तीसरा लेक्चर है। इस लेक्चर में हम जुलाई मंथ के सभी रिलेटेड करंट अफेयर्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप UPSC या फिर किसी भी State PCS एग्जाम के लिए थोड़ा भी सीरियस हैं तो आप हमारे Telegram channel only IAS nothing else को जरूर से ज्वाइन कीजिए। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की।
इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल वो बाइबल के पहले तमिल ट्रांसलेशन के बारे में है। चूंकि ये पहला तमिल ट्रांसलेशन था, इस रेफरेंस से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट तो ज़रूर हो जाता है। इसे कुछ समय पहले चोरी कर लिया गया था सरस्वती महल लाइब्रेरी से और अभी लंदन में इसे ट्रेस किया गया है। इन that reference ये न्यूज़ में आया। जो पहला तमिल ट्रांसलेशन था बाइबल का, इसे प्रिंट किया गया था 1750 में। इसे एक मिशनरी के द्वारा प्रिंट करवाया गया था जिनका नाम बार्थोलोमेन्यूस जेगेनबाल्क था। थोड़ा टफ नाम है, मैंने प्रोनाउंसिएट करने की कोशिश की है। इन्होंने इसे प्रिंट करवाने के बाद उस समय जो वहाँ के राजा थे उन तक पहुंचवाया, that to through squads. Squads जो थे वो पहली बार इस पुस्तक को, उसके तमिल ट्रांसलेशन को तुलाजी राजा सरफोजी के सामने लेकर जाते हैं। ये एक दूसरे मिशनरी थे जो कि राजा के एक अच्छे मित्र भी थे। उसके बाद जब तमिलनाडु की सरकार बन जाती है, मॉडर्निटी में हम आते हैं, तो ये जो बुक थी इसको एग्जीबिशन के लिए रख दिया गया सरस्वती महल म्यूजियम में, जहां पर लोग जाके इस पहली ट्रांसलेशन की किताब को देख सकते थे। बार्थोलोम्यूनेज जेगनबाग की बात करते हैं जिन्होंने पहली बार इसका ट्रांसलेशन करवाया तमिल में। ये 1862 में बॉर्न थे सैक्सनी में। सैक्सनी ईस्टर्न जर्मनी की एक लोकेशन है। वो एक डैनिश मिशनरी हुआ करते थे, मतलब डेनमार्क की ओर से उन्हें भारत में भेजा गया था। 1706 में वो ट्रांकोबार में आ जाते हैं। डेन्स की छोटी सी कॉलोनी थी ईस्टर्न कोस्ट पे, तमिलनाडु का जो नागापट्टिनम का एरिया था उसके बिल्कुल पास में, साउथ ईस्टर्न कोस्ट जो इंडिया का है वहाँ पर। इस लिहाज से देखा जाए तो ये भारत के पहले प्रोटेस्टेंट मिशनरी थे। दो विंग्स हैं, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स क्रिश्चियंस में, तो ये प्रोटेस्टेंट मिशनरी के तौर पे भारत में आए। यहाँ पर देखिए उन्होंने एक प्रिंटिंग प्रेस को स्टैब्लिश किया और तमिल लैंग्वेज को सीखने के बाद कई सारी पुस्तकों का तमिल में ट्रांसलेशन भी स्टार्ट करवाया। 1719 में महज 37 इयर्स की एज में इनकी मृत्यु हो गई, लेकिन तब तक उन्होंने ये ट्रांसलेशन का काम तो एटलीस्ट कंप्लीट कर लिया था एंड कुछ चर्चेस को भी स्टैब्लिश कर दिया था।
अगला आर्टिकल बात करता है काई चटनी के बारे में। एक आंट चटनी जो चींटियों से बनाई जाती है, रेड आंट से चटनी बनाई जाती है, काफ़ी प्रचलित है ये। इसको जीआई टैग देने की बात चल रही है और उड़ीसा के मयूरभंज के जो ट्राइबल है वहाँ ही बनती है। वहाँ के लोग काफ़ी डिमांड करें जीआई टैग देने की, जिससे ये एक तरह से ये यूनिक फीचर या यूनिक डिश बन जाएगी इस इलाके की। तो काई चटनी कहाँ बनती है? तो वीवर आंट्स के बना के द्वारा बनाई जाती है। जो ट्राइबल लोग हैं वहाँ वो बनाते हैं। वो पेड़ों से इन चींटियों के नेस्ट से जो पेड़ पे इनके इनके घोंसले बने होते हैं उनसे इकट्ठा इकट्ठा करते हैं एक पानी की बाल्टी में, उसके फिर जो पत्ते वत्ते होते हैं उनको छांट कर और जो मेन फ्लैश बचता है उससे फिर इसको बनाते हैं। ये चटनी खाने में सिर्फ स्वादिष्ट ही नहीं होती, इससे आपको सर्दी खांसी या ऐसी बीमारियों से मुक्ति मिलती है। कहा जाता है कि आंखें भी मजबूत होती हैं। तो एक तरह का मेडिसिनल ऑयल भी इससे बनाया जाता है, दवा की तरह काम करती है ये। और इसके अलावा जो स्किन डिजीज़ है उसके लिए भी इसको काम किया जाता है। तो अब डिमांड की जा रही है काई चटनी को जीआई टैग दिया जाए। प्रेजेंटली इसे जीआई टैग प्राप्त नहीं है। जीआई टैग मिलने से क्या होता है, ये बताया जाता है कि ये जो चीज़ है ये विशेष रूप से एक जगह से आती है, जिस जगह से इसकी उत्पत्ति होने की वजह से कुछ स्पेशल फीचर्स मिलते हैं। अगर आप अल्फांसो मैंगो की बात करें तो महाराष्ट्र में आता हो, पेड़ लगा दो अब जगह दिल्ली में, फिर वहाँ पर पेड़ से आम निकले तो क्या वो आम सिमिलर होगा? नहीं। कहा जाता है कि अल्फोंसो की खास बात इसलिए कि उस मिट्टी में, उस जगह इस क्रॉप को बोने में कुछ खास बात है, इसलिए इसका इस प्रकार का टेस्ट आता है। तो काई चटनी की भी बात चल रही है कि इसे भी जीआई टैग दिया जाए। जीआई टैग कौन देता है? तो controller general of patents design trademark, जो कि जीआई इंडिकेटर के रजिस्ट्रार हैं, वो देते हैं। और इस ये ऑफिस चेन्नई में बेस्ड है, जीआई रजिस्ट्री। एक बार में जो जीआई टैग दिया जाता है वो दस साल के लिए वैलिड होता है, जो बार बार रिन्यू कराना होता है। ये पार्ट है किसका? ट्रिप्स का, यू डब्ल्यू टी ओ की एक जो trade related intellectual property rights है आईपीआर, उसका पार्ट है। अगर आप, एक बार आपको मिल गया तो कोई और देश वैसा कुछ प्रोडक्ट ला के मार्केट में नहीं बेच सकता, क्योंकि ओरिजिनल कहा जाता है कि आप ही के पास रहेगा, रियल वाला जो है वो आपका आइटम है। जैसे आप अगर रास्ते से गुजरें तो अगर आपको एक कहीं पर मॉडर्न ढाबा फेमस हो गया तो modern dhaba, new modern dhaba, all India modern dhaba, ऐसे बहुत सारे ढाबे एक नाम के खुल जाते हैं। तो ऐसी कन्फ्यूजन ना हो, इसलिए एक जो ढाबा है जो असली वाला हो, ये उस तरह की कहानी है कि हमें आईपीआर लेना है, हमें जीआई टैग लेना है। इससे रिलेटेड अभी रिसेंटली जिनको मिला है जीआई टैग वो है जुडीमा वाइन राइस जो असम की है, तिरुर वेटिका वेटिला जो केरला की है, फिर डिडुगुल लॉक और कंडिगरी साड़ी जो तमिलनाडु उड़ीसा एक्सेट्रा से आते हैं, इनको जीआई टैग दिया गया है। 2015 में क्वेश्चन आया था, which of the following has been according geographical indication status GI tag? Banaras brocates and saris, Rajasthani dal baati churma, Tirupati laddus. Tirupati laddus laddus को बहुत फेमसली प्रोवाइड किया गया था, हालांकि दाल बाटी चूरमा को ये अभी तक नहीं प्रोवाइड किया गया है। तो अगर आपको ये पता है कि इनको प्रोवाइड नहीं है तो टू ईजिली एलिमिनेट हो जाता है। आप बचते हैं वन एंड थ्री के ऊपर, जहां हमें पता है थ्री को मिल चुका है, तो one and three is the correct answer which is your C. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है एस्ट्रालोपिथिकस के ऊपर। एस्ट्रालोपिथिकस असल में सदर्न एप जिन्हें कहते हैं, ये हमारे पुराने वंशज कहे जा सकते हैं। साउथ अफ्रीका के जो केव्स हैं, जो वहाँ की गुफाओं हैं, गुफाएं हैं, वहाँ पर लाखों साल पहले कहा जाता है कि ये थे, इनसे पहले निएंडरथाल या होमो एरेक्टस या होमो हेबिसस, जिनसे बाद में जाकर हम बने होमोसेपियन। तो होमो एरेक्ट जो ये एक इसी का वर्जन है विच इज़ एस्ट्रेलोपिथिकस। ये अभी एक्सटिंक्ट हो चुके मानव हैं जो एक प्रकार के हुआ करते थे, जो हमसे काफ़ी जुड़े हुए हमारे पूर्वज कहे जा सकते हैं। ये आज से चालीस साल, चालीस ला, चालीस लाख साल पहले पाए जाते थे। कहाँ? साउथ अफ्रीका में। और साउथ अफ्रीका में एक जगह है जहाँ पर इस तरह की केव्स बहुत ज़्यादा मिलती हैं, जिन्हें हम कहते हैं स्टर्कोफोंटीन केव्स। स्टर्कोफोंटीन केव क्या है वो हम ज़रा देख लेते हैं। स्टर्कोफोंटीन केव्स को कहा जाता है क्रेडल ऑफ ह्यूमन काइंड, यानी मानवता की शुरुआत जहाँ से हुई हो वो कहा जाता है लोकेशन यहाँ पर है। इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी दिया हुआ है। यहाँ पर एक लाइमस्टोन केव है जहाँ पर कई सारे फॉसल्स मिले, जहाँ से हमें पता लगा कि इन केव्स के अंदर बहुत सारी पुरानी हिस्ट्री जो है होमिनिन ऑक्यूपेशन की, यानी जो हमारे वंश पूर्वज रहे उनके अलग अलग तरह का जैसे डेवलपमेंट हुआ। पहले व्यक्ति थोड़ा झुका हुआ होता था, फिर वो अपराइट होना स्टार्ट हुआ, कैसे चेंजेस आते चले गए, उनके स्केलेटन्स या उनके फॉसल्स हमें यहाँ से मिलते हैं।
तो बड़ा इंपॉर्टेंट, हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट है ये स्टर्कफोंटीन केव्स, जो कि कहाँ पर है? साउथ कोरिया में। इनका जो शहर प्रिटोरिया है साउथ अफ्रीका में, उसके बिल्कुल पास ये केव पाई जाती है, जिसे क्रेडल ऑफ ह्यूमन, ह्यूमनकाइंड भी कहते हैं। यहाँ देखिए मैप में एक ये छोटा सा आइलैंड सा कुछ देख रहा, दिख रहा होगा आपको, ये क्या है? लेसोथो। लेसोथो असल में एक और इंडिपेंडेंट स्टेट है जो साउथ अफ्रीका के अंदर ही है। ये लैंड लॉक कंट्री है जो साउथ अफ्रीका के अंदर ही होती है। ये 1966 में आज़ाद हुई थी, जब यूके का यहाँ राज हुआ करता था पहले साउथ अफ्रीका में, तो उन्होंने आज़ादी डिक्लेयर करी थी। अभी भी ये एक इंडिपेंडेंट स्टेट है which is Lesotho, which is in South Africa. तो मैप में देख के इसका आइडिया लगा लीजिए। बाकी यहाँ पर वो केव हैं जिन्हें हम कहते हैं स्टर्कफोंटीन केव, जहाँ पर जिसे क्रेडल ऑफ ह्यूमनकाइंड भी कहा जाता है, जहाँ से माना जाता है कि शायद मानवता की शुरुआत हुई है।
हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो इंडिया में टॉयज़ की कंडीशन के बारे में है। हमने देखा एक समय पे बहुत ज़्यादा चाइनीज़ खिलौने भारतीय मार्केट में चल रहे थे। लोग चाइनीज़ जो टॉयज़ हैं, आप उसको टॉय को किसी को उठाओगे, कोई व्हीकल है, कोई एरोप्लेन है, कोई डॉल है, वहाँ पे लिखा होता था मेड इन चाइना। इंडिया इस बात को लेकर काफ़ी कंसर्न था कि टॉय जैसी चीज़, मान लीजिए कोई ऐसी चीज़ है जिसके हमारे पास टेक्निकल एक्सपर्टीज़ नहीं है, वो हम किसी दूसरे देश से इंपोर्ट कर रहे हैं, बात समझ में आती है, लेकिन क्या हम अपने यहाँ खिलौने भी नहीं बना सकते क्या कि हमें खिलौने भी चाइना से इंपोर्ट करने पड़ जाएँ? तो इस बात को लेकर काफ़ी कंसर्न थी सरकार कि जो खिलौने हैं वो भारत में ही बनाया जाए। तो गवर्नमेंट का अभी डेटा निकल के आया है जिसमें ये देखा गया है कि जो टॉय का इंपोर्ट है वो 70% तक गिर गया है। भारत में जो टॉय की इंडस्ट्री है वो धीमे-धीमे इवॉल्व हुई है, ज़्यादा टॉयज़ हम यहाँ पे बना रहे हैं। टॉय की जो इंडस्ट्री है वो प्राइमरली अनऑर्गेनाइज्ड इंडस्ट्री के फॉर्म में वर्क करती है, जहाँ पे खिलौने बनाए जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने कॉल किया था या फिर लोगों को आवाहन दिया था कि हम इंडियन टॉयज स्टोरी को रीब्रांड करें, भारतीय खिलौनों को पॉपुलराइज किया जाए। टॉकेथन 2021 ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने ऑर्गेनाइज किया कि टॉय या फिर जो गेम्स हैं वो इंडियन सिविलाइजेशन पर बेस्ड हों, खिलौने ऐसे हों जो भारतीय परंपरा के अनुसार हों। National action plan for Indian toy story को भी लॉन्च किया गया ताकि हम लोकल मैन्युफैक्चरिंग जो है टॉयज़ की उसको बूस्ट कर सकें। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में भी टॉय मेकिंग को इंट्रोड्यूस किया गया है सिक्स स्टैंडर्ड ऑनवर्ड्स, कि बच्चों को बताया जाएगा कि खिलौने कैसे बनाए जाते हैं। देखिए टॉयज़ को लेकर इंडिया कंसर्न है, इसका एक बहुत बड़ा मार्केट है और ऐसी चीज़ें भी अगर हम इंपोर्ट करते हैं तो फिर ये तो गलत बात है। देखिए एग्जाम्पशंस भी दिए जाते हैं ऐसे गुड्स एंड आर्टिकल्स के लिए जो इंडिया में मैन्युफैक्चर किए जा रहे हैं, बेचे जा रहे हैं और लोकल आर्टिशंस के उसके लिए रजिस्टर्ड हैं, तो उनको कई तरीके के एग्जाम्पशंस मिलते हैं ताकि इंडिया में जो खिलौने बनाने की परंपरा है, मैन्युफैक्चरिंग उसकी है, वो बढ़े। कई तरीके के टॉयज़ हैं जो डिफरेंट स्टेट्स में बनाए जाते हैं, उनके नाम मैं ले लेता हूँ, कुछ के नाम आपको याद रह जाए, दैट विल बी बेटर। जैसे केरला में Kathakali dance dolls, animal shape toys, जानवरों के शेप में कई सारे खिलौने बनते हैं ना, वुड क्राफ्ट टॉयज़। तमिलनाडु में थंजावुर थलैयट्टी बोम्मई, चोपा समन टॉय, पंजाब में फोक टॉयज़ और हंडवई, चंकारा, लट्टू, घुग्गू। इसके अलावा तेलंगाना में निर्मल टॉयज़ और भी कई से राज्यों में खिलौने बनते हैं। मध्य प्रदेश में आदिवासी गुड़िया, हस्तशिल्प या हाथ से बनाई गई गुड़िया, बीटल नट टॉयज और टिन टॉयज, टिन के खिलौने। उत्तर प्रदेश में लेकर टॉयज, लेकर टॉय में मैंने आपको इसके पहले एक आर्टिकल में बताया था कि लकड़ी का मान लीजिए कोई भी खिलौना बना लेते हैं, उसके ऊपर जो पौधों का रस होता है उससे लेप लगा देते हैं तो प्लास्टिक की तरह मजबूत हो जाता है। मिनिएचर यूटेंसिल टॉयज भी बनाए जाते हैं, बर्तनों के खिलौने बनाए जाते हैं। वॉलनट वुड कार्विंग टॉयज आपको जम्मू एंड कश्मीर में मिलते हैं। छत्तीसगढ़ में clay and terracotta, dhokra metal casting, wood carving, metal craft toy, Daman and Diu में टॉर्टोइज सेल टॉयज और क्राफ्ट्स, अंडमान निकोबार आइलैंड में टिम्बर टॉयज और कोकोनट शेल के टॉयज। तो देखिए ये तो टॉयज के नाम है, इस काइंड ऑफ फैक्ट देखा जाए तो मैंने आपके लिए इसको पढ़ा ही है, आप थोड़ा बहुत दिमाग में रख सकते हैं तो रख लीजिएगा। हमारा next article national monument authority के बारे में है, एनएमए के बारे में है। उन्होंने डॉक्टर अंबेडकर जी से संबंधित दो मॉन्यूमेंट्स को monuments of national importance declare करने को लेकर रिकमेंडेशन दी है। पहले तो एनएमए है क्या, उसके बाद वो साइट्स कौन सी हैं। एनएमए जो है इसे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के तहत स्टैब्लिश किया गया है। इनका इसे स्टैब्लिश करने के लिए जो प्रोविजंस इस्तेमाल किए गए हैं वो अमसर एक्ट के हैं। अमसर का फुल फॉर्म होता है ancient monument and archaeological sites and remains act. आप इसमें अमेंडमेंट एंड वैलिडेशन भी ऐड कर सकते हैं। 2010 का ये कानून है, उसी के तहत जो एनएमए है वो काम करता है। नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी का बेसिक फंडामेंटल काम ये है कि ये प्रोटेक्ट और प्रिजर्व करें। क्या जो भी हमारे पास प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं उन्हें कैसे रेगुलेट किया जाएगा, उनका मैनेजमेंट कैसे होगा, ये सारी जिम्मेदारी एनएमए के पास है। एक बहुत इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी भी एनएमए के पास है। अगर किसी प्रोहिबिटेड या रेगुलेटेड एरिया में किसी कंस्ट्रक्शन से संबंधित एप्लीकेशन आता है, उसकी परमिशन देनी है कि नहीं देनी है, ये एनएमए ही डिसाइड करता है। कौन सी दो साइट्स हैं जिनको नेशनल इंपॉर्टेंस का डिक्लेयर करने की बातचीत चल रही है? एक तो है संकल्प भूमि बनियान ट्री कैंपस वडोदरा में। ये वही जगह है जहां पर अंबेडकर जी ने 23 सितंबर 1970 को संकल्प लिया था कि वो अनटचेबिलिटी को इरेडिकेट करेंगे। ये पेड़ 100 सालों से अधिक समय से वहीं पर खड़ा है। एक सिंबल बन चुका है जहां पर सोशल रेस्पेक्ट के लिए रिवोल्यूशन को तैयार किया गया था डॉक्टर अंबेडकर जी के द्वारा, इसलिए काफ़ी रेस्पेक्ट है इस लोकेशन को। प्रताप राव भोसले हाई स्कूल जो सतारा महाराष्ट्र में है, ये प्लेस वही है जहां पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने अपनी प्राइमरी एजुकेशन अटेन की थी। वो स्कूल जो है वो अपने रजिस्टर में उनका नाम बहुत ही प्राइड के साथ दिखाता है, उनका मराठी में सिग्नेचर भी है, लेकिन ये स्कूल अभी जिला परिषद के अंडर में है और बहुत ही खराब स्थिति में है। तो अगर इसे इंपॉर्टेंस मिल जाती है नेशनल लेवल की तो इसकी स्थिति में भी सुधार आएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नेशनल एम्बलम के बारे में है, जिसे अभी न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग पर अनवेल किया गया है। देखिए काफी खूबसूरत सा नेशनल एम्बलम अभी हाल ही में अनवेल किया गया और इस नेशनल एम्बलम के अनवेल होने के साथ ही कई प्रकार की कंट्रोवर्सीज भी आई। कुछ कंट्रोवर्सीज इस आधार पे थी कि इसका इनॉग्रेशन या जो अनवेल इसे किया गया है वो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नहीं किया जाना चाहिए था, because he is largely part of executive. और कुछ लोगों को इस बात पर आपत्ति रही कि इसमें जो लॉयन दिखाए गए हैं वो काफी फ्यूरियस दिखाए गए हैं, ना कि शांत। जो नेशनल एम्बलम है इसे ब्रोंज से बनाया गया है। इसका टोटल वेट 9500 केजी है और इसकी ऊंचाई 6.5 मीटर है।
इसके टॉप पर जो ये जो न्यू पार्लियामेंट की बिल्डिंग है उसके बिल्कुल सेंट्रल फोयर पे, जो सेंट्रल प्लेस है उसके टॉप पर इसे लोकेट किया गया है। इसका एक सपोर्टिंग स्ट्रक्चर भी है जो स्टील का बनाया गया है और उसका वेट 6500 केजी का है, जो नेशनल एम्बलम को सपोर्ट करता है। इनफैक्ट उसी के ऊपर इस एम्बलम को रखा गया है। ये जो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है ये सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट का पार्ट है। सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट में केवल पार्लियामेंट बिल्डिंग ही नहीं बननी है, बल्कि इसमें एक ज्वाइंट सेंट्रल सेक्रेटेरिएट भी बनाया जाएगा। पूरे राजपथ को रिवैम्प किया जाएगा, प्राइम मिनिस्टर का रेसिडेंस भी नया बनाया जाएगा, नया प्राइम मिनिस्टर ऑफिस यानी कि पीएमओ बनेगा और नया वाइस प्रेसिडेंट का एनक्लेव भी बनाया जाएगा। इस पूरे प्रोजेक्ट को सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट नाम दिया गया है। इंडिया के नेशनल एम्बलम की बात करते हैं। इसे सारनाथ के लॉयन कैपिटल ऑफ अशोका से लिया गया है। ये जो लॉयन कैपिटल है ये सारनाथ के म्यूजियम में प्रोटेक्ट करके रखा गया है। लॉयन कैपिटल की जो डिटेल्स हैं वो आप जानते रहिए, because in details से आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। लॉयन कैपिटल में चार लॉयंस होते हैं। आपको एक बार में आप किसी भी फ्रंट से देखते हैं तो तीन ही दिखते हैं, एक पीछे होता है। एक सर्कुलर, एक सर्कुलर एबेकस पे यानी कि सर्कुलर प्लेटफॉर्म पे इन लॉयंस को लोकेट किया जाता है। उसके बाद वहां पर देखिए एक हॉरिजॉन्टल बैंड होता है। उस हॉरिजॉन्टल बैंड पर आपको चार जानवर दिखते हैं, एक एलिफेंट, एक दौड़ता हुआ घोड़ा, एक बुल और एक लॉयन। और इन सभी जीवों के बीच में हमारा धर्म चक्र होता है जो इन्हें अलग करता है। ठीक है। फर्दर जो वर्ड है सत्यमेव जयते, जिसे मुंडकोपनिषद से लिया गया है, जिसका मतलब होता है ट्रुथ अलोन ट्रम्फ, मतलब सत्य की जीत होती है, विजय होती है। ये देवनागरी स्क्रिप्ट में एबेकस जो प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर लॉयन कैपिटल लोकेटेड होता है उसके जस्ट नीचे लिखा जाता है। इस एम्बलम को 26 जनवरी 1950 को बिल्कुल उसी दिन अडॉप्ट किया गया जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इन्फोर्स किया गया, लागू किया गया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रफुल्ल चंद्र रे के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने department of chemistry, university of Delhi और विज्ञान भारती विभाग के साथ मिलकर हाल ही में एक कर्टन रेजर ऑर्गेनाइज किया। ये एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस था जो कि आचार्य प्रफुल्ल चंद्र रे, जो कि एक बहुत ही प्रोमिनेंट केमिस्ट और फ्रीडम फाइटर थे, उनके लिए ऑर्गेनाइज किया गया था। प्रफुल्ल चंद्र रे, जिनका जीवन काल 1861 से 1944 के बीच रहा, बहुत ही एमिनेंट बंगाली केमिस्ट थे। इन्हें इंडिया के केमिकल साइंसेस का फादर भी माना जाता है। बंगाल केमिकल्स एंड फार्मास्यूटिकल्स इन्होंने फाउंड किया, जो कि इंडिया की पहली फार्मास्यूटिकल कंपनी थी। 1896 में इन्होंने एक पेपर पब्लिश किया जिसमें उन्होंने ये बताया एक नया स्टेबल केमिकल कंपाउंड, उसके बारे में जानकारी दी, that was mercurous nitrite. उन्होंने ये भी प्रूव किया कि जो प्योर अमोनियम नाइट्राइट होता है वो स्टेबल होता है, और कई सारे अन्य एक्सपेरिमेंट्स भी किए। उन्होंने लिखा हिस्ट्री ऑफ हिंदू केमिस्ट्री, वैदिक एरा से लेकर अभी तक middle of the sixteen century AD के बीच में किस प्रकार से जो केमिस्ट्री है वो इंडिया में इवॉल्व हुई है, उसका डिस्क्रिप्शन आपको इस किताब में मिलता है। उन्होंने अपनी autobiography life and experience of Bengali chemist 1932 में कंप्लीट की और उसको पब्लिश किया।
1922 में इन्होंने पैसा डोनेट किया जिससे स्टैब्लिश किया गया नागार्जुन प्राइज, जिसे केमिस्ट्री में बेस्ट वर्क के लिए दिया जाता है। 1936 में उन्होंने एक और अवार्ड इंस्टीट्यूट किया आशुतोष मुखर्जी जी के नाम के ऊपर, जो किसी ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जिसने जूलॉजी या बॉटनी में बहुत अच्छा काम किया हो। रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री ने इन्हें 2012 में केमिकल लैंडमार्क प्लेक दिया, जो उनका एक बहुत ही प्रेस्टीजियस एक सम्मान है। ये पहली बार था जब किसी नॉन यूरोपियन को यह सम्मान दिया गया है। 2011 में उनकी 150वीं बर्थ एनिवर्सरी पर उन्हें यह सम्मान, ये ऑनर कन्फर किया गया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अहमदाबाद के बारे में है। यूनियन होम मिनिस्टर ने अभी हाल ही में देशवासियों को कॉन्ग्रेचुलेट किया क्योंकि हाल ही में जो हमारे देश की पहली वर्ल्ड हेरिटेज सिटी थी अहमदाबाद, उसे हाल ही में टाइम मैगजीन ने दुनिया की 50 जो ग्रेटेस्ट प्लेसेस हैं 2022 के, उनकी लिस्ट में शामिल कर लिया है। World's 50 greatest places of 2022। Ahmedabad जो शहर है इसे सुल्तान अहमद शाह ने 1411 में एडी में स्टैब्लिश किया था साबरमती नदी के ईस्टर्न बैंक पे। ये गुजरात की लगभग 6 शताब्दियों से कैपिटल रही है। 2017 में इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटी डिक्लेयर कर दिया गया अहमदाबाद को। इसकी काफ़ी रिच आर्किटेक्चरल हेरिटेज रही है। भद्र सिटाडेल जो फोर्ट सिटी के वॉल्स एंड गेट्स हैं, कई सारे मॉस्क एंड टॉम्स हैं और बाद के पीरियड के हिंदू और जैन टेम्पल्स भी हैं। तो काफ़ी रिच सिटी है अहमदाबाद। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलेंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल वाराणसी के बारे में है। सिटी ऑफ वाराणसी को अभी हाल ही में ये डेजिग्नेट कर दिया गया है कि ये संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का पहला कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल होगा। ये एक नया इनिशिएटिव है जिसे एससीओ ने लॉन्च किया है। संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने कहा कि वो एक साल के लिए जो उनकी मेंबर कंट्रीज हैं उनमें से किसी भी एक देश में एक शहर को संघाई का cultural and tourism capital declare कर देंगे। इससे उस लोकेशन को लेकर लोगों के बारे में ज़्यादा अवेयरनेस फैलेगी और लोग उस जगह को एक टूरिज्म के तौर पे एक्नॉलेज करेंगे। ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है एससीओ का और इस इनिशिएटिव में जो पहला शहर चुना गया है that is Varanasi. Varanasi जिसका पुराना नाम बनारस या काशी भी हुआ करता था, ये दुनिया की ओल्डेस्ट लिविंग सिटी मानी जाती है। ओल्डेस्ट लिविंग सिटी से हमारा मतलब ये है कि कई बार शहर ऐसे होते हैं कि वो हैं तो पुराने, लेकिन वो बीच में डिसकंटिन्यू हो गए, खत्म हो गए, उन्हें फिर से रिवाइव किया गया। वाराणसी के साथ ऐसा नहीं है, ये बहुत प्राचीन समय से लगातार लाइव रहा है। ऐसा नहीं कि शहर पूरी तरीके से खत्म हो गया और उसे फिर से बसाया गया, ऐसा वाराणसी के साथ नहीं हुआ है। वो हमेशा लिविंग रहा है and that is the reason कि इसे ओल्डेस्ट लिविंग सिटी कहा जाता है। मतलब भी आप समझ गए। उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है ये, गंगा नदी के लेफ्ट बैंक पे। इंडिया की सबसे पुरानी सिटी है ये और हिंदुज्म में जो 7 पवित्र शहर माने जाते हैं, सिटीज हैं, उनमें से एक है।
सात होली सिटीज कौन सी हैं हिंदुइज्म की? दो हज़ार अयोध्या, मथुरा, हरिद्वार, वाराणसी, कांचीपुरम, उज्जैन और द्वारका। मतलब इनमें एक वाराणसी भी है। वाराणसी के इतिहास की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि जब आर्यंस ने पहली बार इंडिया में एंटर किया तो उन्होंने जो अपना पहला सेटलमेंट डेवलप किया वो गंगा नदी के, गंगा वैली जो है उसके मिडिल में था, वाराणसी की लोकेशन पे ही। मतलब आर्यंस की जो पहला, जो आर्यंस का जो पहला सेटलमेंट था वो वाराणसी के रीजन में था। वाराणसी जो पुराना किंगडम था काशी का, उसकी कैपिटल भी रही उस समय जब भगवान बुद्धा का समय था, छठी सेंचुरी बीसीई में। और बिल्कुल उससे थोड़ी ही दूरी पर सारनाथ में उन्होंने अपना पहला सरमन भी दिया। ये रिलीजियस, एजुकेशनल और आर्टिस्टिक एक्टिविटीज का सेंटर रहा, जिसका जिक्र जो चाइनीज बुद्धिस्ट पिलग्रिम रहा जुआनजांग, जिसे आप ह्वेनसांग के नाम से भी जानते हैं, जो हर्षवर्धन के समय में 635 एडी में इंडिया के विजिट पर आते हैं, उन्होंने भी वाराणसी का जिक्र किया है। वाराणसी तीन सेंचुरीज तक काफी ज्यादा डिक्लाइनिंग कंडीशन में रहा। 1194 के बाद जब मुस्लिम ऑक्यूपेशन हो गया इंडिया में, तो फिर इसने अपनी ग्लोरी जैसे खो ही दी। एटीन सेंचुरी के आसपास ये इंडिपेंडेंट किंगडम के रूप में एक बार फिर से उभरा। ब्रिटिशर्स के टाइम पर भी ये कमर्शियल और रिलीजियस सेंटर बना रहा। बीजिंग का जो हेडक्वार्टर है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का बीजिंग में, उन्होंने ये कहा कि ये टाइटल रोटेट होगा उनकी मेंबर कंट्रीज में हर साल, और इस बार वाराणसी को पिक किया गया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अनायोट्टू रिचुअल के बारे में है, जो कि केरला में ऑब्जर्व किया जाता है। ये एक एनुअल रिचुअल है जो कि श्री वडक्कुनाथन टेम्पल जो है थ्रिसुर में, उसके आसपास मनाया जाता है। अनायोट्टू, जिसे गज पूजा, गज का मतलब हाथी होता है तो हाथी पूजा हो गया, या फीडिंग ऑफ एलिफेंट के रूप में भी देखा जाता है। यहाँ पे ये जो टेम्पल है थ्रिसुर में, केरला में, इसके आसपास कई सारे लोग इकट्ठा होते हैं और हाथियों को अच्छी अच्छी चीजें खिलाते पिलाते हैं। ये फेस्टिवल करक्किडकम जो महीना होता है उसके पहले दिन मनाया जाता है। ये मलयालम कैलेंडर का एक महीना है जो कि ग्रेगोरियन कैलेंडर के जुलाई महीने के समय में पड़ता है। यहाँ पर देखिए, बिना सजावट वाले जो हाथी होते हैं उन्हें लोगों के सामने लाया जाता है, लोग उनकी पूजा करते हैं, उन्हें खिलाते पिलाते हैं। बेसिक मैथोलॉजी ये है कि अगर आप गज यानी कि हाथी को खिलाते हैं तो आप भगवान गणेश को खिला रहे हैं, जो कि वेल्थ और विशेष को फुलफिल फुलफिल करने वाले देवता के रूप में जाने जाते हैं। वडक्कुनाथन टेम्पल जो है इसे सदर हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो भील ट्राइब के बारे में है। हाल ही में महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में पाई जाने वाली जो भील ट्राइब है उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट किया है जीवनशाला के थ्रू। जीवनशाला एक प्रकार का मॉडल स्कूल है।
जिसे ये ट्राइबल ग्रुप्स लगभग तीन सालों से रन कर रहे हैं, जबकि सरकार ने इसका लगातार विरोध किया है। आपको पता होगा कि जब भी आप कोई स्कूल ओपन करते हैं तो आपको एक्रेडिटेशन यानी कि मान्यता की आवश्यकता होती है। रैंडमली कहीं भी कोई भी स्कूल खोल के नहीं बैठ सकता। सरकार से अप्रूवल लेना होता है, एफिलिएट करना होता है किसी स्कूल से, या मान्यता लेनी पड़ती है। एक्चुअली में भील ट्राइबल रीजन जो महाराष्ट्र के रहे, वहाँ पर जो स्कूल्स थे, गवर्नमेंट स्कूल्स, वो केवल कागज़ों पर ही रहे और कभी ना तो उन स्कूल्स को बनाया गया और ना ही ऑपरेशनलाइज किया गया। और वहाँ कम्युनिटी के जो लोग थे उन्हें बहुत दूर तक जाना पड़ता था पढ़ाई करने के लिए। तो कुछ लोगों ने वहाँ फैसला किया कि वो खुद ही स्कूल खोलेंगे। उन्होंने दो स्कूल खोले और उनमें बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया। धीमे धीमे आसपास के एरिया से भी लोग जो ट्राइबल कम्युनिटी के थे वो वहाँ पर पढ़ने आने लगे और यहाँ पर फोर्थ क्लास तक की पढ़ाई करवाई जाने लगी, जिसमें जो ट्रेडिशनल हमारे सब्जेक्ट्स हैं उनको तो पढ़ाया ही जा रहा था, कुछ और सब्जेक्ट्स भी ऐड कर दिए गए, जैसे कि जो उनके कल्चर का पार्ट है, फॉरेस्ट्री, लैंड, वाटर, इन सबको पढ़ाया जाने लगा। और जो ट्रेडिशनल मेडिसिन्स होती हैं, कौन सी हर्ब्स उसमें काम आती हैं, उन्हें भी पढ़ाया जाने लगा। इससे जो वहाँ की अथॉरिटीज़ थी उन्होंने आपत्ति जताई कि आप ऐसे स्कूल रन नहीं कर सकते बिना किसी मान्यता के। तो उन्होंने कहा कि आप स्कूल खोल दीजिए, हम इसे नहीं चलाएंगे। बाद में प्रस्ताव काफ़ी विरोध किया गया, काफ़ी कोशिशें की गई कि ऐसे स्कूल्स ना चले, उन्हें बंद करवा दिया जाए, because ये जो स्कूल्स थे वो एडमिनिस्ट्रेशन के फेल्योर को भी पोर्ट्रे कर रहे थे कि आप वहाँ स्कूल नहीं खोल सके, इसीलिए लोकल्स को स्कूल खोलना पड़ा। ये भी प्रस्ताव दिया गया कि आप सारे डॉक्यूमेंट्स ट्रांसफ़र कर दीजिए और हम ये जो स्कूल्स हैं इन्हें गवर्नमेंट स्कूल में तब्दील कर देंगे। लेकिन वहाँ के लोकल्स का ये कहना था कि जो स्कूल इन मॉडल्स पे चल रहे हैं उन्हें उन्हीं मॉडल पे चलने दिया जाए, सरकार बस उन्हें मान्यता दे दे। ये कंट्रोवर्सी काफ़ी लंबी चली है। Still despite all the controversy, जो जीवनशाला स्कूल्स हैं उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट किया है कि इस प्रकार से भी एजुकेशन को आगे बढ़ाया जा सकता है। भील ट्राइब के बारे में बात करते हैं तो ये वर्ड व्हील से निकला है। व्हील का मतलब होता है धनुष द्रविडियन लैंग्वेज में। भील ट्राइब के लोगों को धनुष पुरुष ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, क्योंकि वो धनुष को बहुत आसानी से चला लेते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा वेल वर्स्ड होते हैं। जो भील ग्रुप के लोग होते हैं वो गुजरात से लेकर त्रिपुरा तक, मतलब भारत के कई सारे हिस्सों में फैले हुए हैं। 2013 के डेटा के अकॉर्डिंग ये भारत का लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप भी है, जो गुजरात, महा-, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में फैला हुआ है। इनके पास एक रिच और यूनिक कल्चर है। इनके भीतर ही एक भिलाला सब डिवीजन भी पाया जाता है, जो कि पिथौरा पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं ये लोग। घूमर इनका ट्रेडिशनल फोक डांस है। घूमर सिंबल है फेमिनिटी का। वुमेन इस डांस में मेजरली पार्टिसिपेट करती हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बोनालू फेस्टिवल के बारे में है। हैदराबाद और सिकंदराबाद दो सिटीज और तेलंगाना के कुछ हिस्सों में इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया। ये गॉडेस महाकाली के, अ, को डेडिकेट करके फेस्टिवल मनाया जाता है, जिसे माँ दुर्गा का एक उग्र रूप इन देवी को माना जाता है। जो वर्ड बोनम है ये सिग्निफाई करता है उस मील या उस फीस्ट को तेलुगु में। तेलुगु में इसका मतलब ये होता है खाना। बेसिकली चावल को पकाते हैं, दूध और जैगरी यानी कि गुड़ मिला के काइंड ऑफ खीर बना लेते हैं और उसके बाद उसे या तो मिट्टी के बर्तन में या ब्रास के बर्तन में लेकर महिलाएं उसे सजा के, नीम के पत्तों से, टर्मरिक या सिंदूर से सजा के और सिर पे लेकर जाती हैं, देवी को उसको चढ़ाया जाता है। इस प्रकार से इस फेस्टिवल को मनाया जाता है, Bonalu festival. Article national culture fund के बारे में है। हाल ही में मिनिस्टर ऑफ कल्चर ने इन्फॉर्म किया लोकसभा को इस फंड के बारे में। ऐसा नहीं है कि ये कोई नया फंड है, ये काफ़ी पहले से बनाया हुआ फंड है जिसका इस्तेमाल भारत में जो कल्चर है उसे प्रिजर्व करने के लिए किया जाता है। जानते हैं इस फंड के बारे में। इसे एक ट्रस्ट के रूप में 1996 में स्टैब्लिश किया गया। इसके लिए जो कानून इस्तेमाल किया गया वो उससे भी पुराना था, that is charitable endowment act of 1890। तो 1996 में ये फंड बनाया गया और कानून उन्नीस सौ अठारह सौ नब्बे का इस्तेमाल किया गया, यानी कि 100 साल पहले का कानून। इसका फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव ये था कि इसके माध्यम से जो कल्चर और हेरिटेज के फील्ड में कई सारे स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें प्राइवेट एंटिटीज शामिल हैं, public sector, government, non governmental agencies like NGOs, इन सभी लोगों को हम एक साथ लेकर आएं, कोशिश करें कि जो भी हमारी हेरिटेज है हम उसे रिस्टोर करें, कंजर्व करें, प्रोटेक्ट करें और उसको डेवलप करने में हेल्प करें। जो इंडिया का रिच, नेचुरल, टेंजिबल या इनटेंजिबल हेरिटेज है हम उसे बचाएं। उसके लिए जो भी पैसे खर्च होंगे वो इस फंड से इस्तेमाल किए जाएंगे। इस फंड का काम कैसे होगा, मतलब कैसे ये फंड फंक्शन करता है, देखिए इसे एडमिनिस्टर और अप्लाई करने का जो पूरा मैकेनिज्म है उसमें कई सारे काम किए जाते हैं। पहला काम तो ये होगा कि हम इसके माध्यम से जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं, जो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं या ऐसे मॉन्यूमेंट्स भी जो प्रोटेक्टेड नहीं हैं, उन्हें कंजर्व करेंगे, मेंटेन करेंगे, प्रमोट करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, प्रिजर्व करेंगे। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं। दूसरा ये है कि हम एक कैडर ऑफ स्पेशलिस्ट तैयार करेंगे या कल्चरल एडमिनिस्ट्रेटर, उनको ट्रेन करेंगे जो ये पूरा काम कर सकें। तीसरा, हम इनोवेशन और एक्सपेरिमेंट करेंगे ताकि जो भी हमारा कल्चरल एक्सप्रेशन है, डांस है, म्यूजिक है, थिएटर है, कोई भी और आर्ट फॉर्म है, हम उसे डॉक्यूमेंट कर सकें ताकि वो अपनी रिलेवेंस को खो ना दे। क्या स्ट्रक्चर है इस फंड को मैनेज करने का? इसके लिए एक होगी गवर्निंग काउंसिल और एक होगी एग्जीक्यूटिव कमेटी। तो जो काउंसिल होगी इसे चेयर किया जाएगा यूनियन मिनिस्टर ऑफ कल्चर के द्वारा, और जो एग्जीक्यूटिव कमेटी होगी उसे चेयर करेंगे सेक्रेटरी जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के होंगे। ये मैकेनिज्म हो गया। वर्किंग की बात करें तो इसे काफ़ी फ्लेक्सिबल बनाया गया है। जैसे कि इस फंड में वो लोग भी पैसे डाल सकते हैं जो चैरिटेबल पर्पज से डोनेट करना चाहते हैं, या कोई स्पॉन्सर्स हैं जो किसी मॉन्यूमेंट्स को स्पॉन्सर करना चाहते हैं कि उसे प्रिजर्व कर लिया जाए। तो डोनर्स या स्पॉन्सर्स को इतनी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है कि आप चाहें तो ये कह सकते हैं कि मैं ये जो पैसे दे रहा हूँ इसके ज़रिए आप इस मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करिए या इसको मेंटेन करिए। आप ये भी कह सकते हैं कि जो पैसे मैं दे रहा हूँ उसके ज़रिए आप इस मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करवा रहे हैं, इसके लिए आप इस एजेंसी का इस्तेमाल करिए। मतलब आपका पैसा तो आप डिक्टेट कर सकते हैं कि आपका पैसा कहाँ खर्च किया जाए और किस एजेंसी के द्वारा खर्च किया जाए, किस लोकेशन पे खर्च किया जाए। अगर आप कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए डोनेट कर रहे हैं तो फिर उसके एग्जीक्यूशन के संबंध में आपका से होगा। तो इससे जो भी डोनर्स हैं, स्पॉन्सर्स हैं, वो इंसेंटिवाइज होते हैं, क्योंकि वो टारगेटेड तरीके से किसी को कोई मॉन्यूमेंट दिख गया जर्जर हालत में, वो चाहता है कि चलो इसको हम बेहतर करवा देते हैं, तो वो इस फंड में पैसे डाल के वो काम करवा सकता है। तो आपने इस फंड के बारे में समझ ही लिया है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गोल प्रोग्राम के बारे में है। Union minister for tribal affairs ने हाल ही में लोकसभा को गोल प्रोग्राम के बारे में इन्फॉर्म किया। गोल का फुल फॉर्म है गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स। ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है ministry of tribal affairs and Meta. Meta आपको पता है फेसबुक का नया नाम है। इसके माध्यम से जो ट्राइबल यंगस्टर्स हैं और जो वुमेन हैं उन्हें एम्पावर किया जा रहा है कि वो डिजिटली ज़्यादा एक्टिव हो जाएं। मेंटोर एंड मेंटी प्रिंसिपल पे वर्क करता है कि कोई एक होगा जो उनको सिखाएगा। मेटा जो फेसबुक इंडिया है वही इसे पूरी तरीके से फंड कर रहा है। इसका पहला फेज चला था मई 2020 में और कंप्लीट हुआ दिसंबर 2021 में। पहले फेज में उन्हें कम्युनिकेशन और लाइफ स्किल के बारे में बताया गया, इनेबल किया गया कि वो डिजिटल प्रेजेंस बनाएं, फेसबुक पे अपनी आईडी बना लें और भी जो डिजिटल मीडियाज़ हैं वहां पर पहुंचें। लीडरशिप और एंटरप्रेन्योरशिप भी सिखाई गई। जो दूसरा फेज है वो जून 2022 में शुरू हुआ। यहाँ पे जो ट्राइबल यंगस्टर्स हैं उन्हें डिजिटली अपस्किल किया जाएगा। स्पेशल फोकस रहेगा कि जो पचास हज़ार वन धन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं उनके 10 लाख मेंबर्स को डिजिटलाइज किया जाए। ये वन धन सेल्फ हेल्प ग्रुप भी उन्हें डिजिटल प्रेजेंस देने में मदद करते हैं। हमारा next article Pythagorean geometry in Vedic era text इस टाइटल के ऊपर है। हाल ही में एक पोजीशन पेपर तैयार गया, किया गया कर्नाटका की सरकार के द्वारा। ये position paper national education policy के ऊपर था, जिसमें डिफाइन किया गया था कि आखिर न्यू एजुकेशन पॉलिसी में किस प्रकार से टेक्स्ट बुक वगैरह तैयार की जाएगी, कैसे हम उसे आगे बढ़ाएंगे। वहां पर उन्होंने एक टेक्स्ट का जिक्र किया, that was Baudhayana Sulba Sutra, और उन्होंने स्पेसिफिकली एक श्लोक का जिक्र करते हुए ये कहा कि जो पाइथागोरियन थ्योरम है वो उसके 300 साल पहले लगभग बुधायन सुल्ब सूत्र में बताया जा चुका था। और इस रेफरेंस में जो पाइथागोरियन थ्योरम है उसे उन्होंने एक फेक न्यूज़ कहा कि ये सही नहीं है, उसके पहले ही हमारे वैदिक टेक्स्ट में इसका जिक्र किया जा चुका है। अगर हम पाइथागोरस के बारे में बात करें तो एक मैथमेटिशियन थे, ग्रीक फिलोसोफर थे। ये 570 से 490 बीसी के बीच में थे। हालांकि टाइम फ्रेम जो है वो काफ़ी ज़्यादा सस्पेक्टेबल है, बिकॉज इन्होंने एक सीक्रेट सोसाइटी बना रखी थी और उसी के जरिए अपना काम चलते कर, किया करते थे। इटली में उन्होंने सीक्रेट सोसाइटी को फाउंड किया था, तो इनकी एक्टिविटीज़ कैसे चलती थी किसी को पता चल नहीं पाता था। उनके बारे में इसीलिए हमें कम पता है और बाद में उनकी खुद की राइटिंग्स भी हमें कम ही मिलती हैं, बल्कि उनकी सोसाइटी में जो राइटिंग्स हुई हैं उन्हीं के जरिए उनकी जो भी राइटिंग्स हैं वो पब्लिक डोमेन में आज अवेलेबल हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है? पाइथागोरस थ्योरम जो है वो त्रिभुज यानी कि जो ट्रायंगल होता है उसके तीन एंगल्स के बीच के रिलेशन को बताता है, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का हो। जहां पे ये बताया गया है कि A square plus B square is equal to C square. मतलब अगर एक ट्रायंगल है और इसकी तीन भुजाएं हैं तो इसमें जो ये ए है, अगर आप इस पे एक वर्ग बनाएंगे और एक बी पे बनाएंगे तो जो सी पे आप वर्ग बनाएंगे ये इसके बराबर होगा। यही पाइथागोरियन थ्योरम बताता है। आपने बेसिक मैथमेटिक्स में मे भी पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, स्क्वायर का मतलब वर्ग ही तो होता है ना। तो तीन भुजाओं पर अगर आप वर्ग बना रहे हैं तो ए और बी पे जो आप वर्ग बनाएंगे वो विकर्ण पे बनाए गए वर्ग के बराबर होगा।
ये बेसिक फंडामेंटल है। अब देखिए, इंडियन वैदिक मैथमेटिशियन इस थ्योरम को कहले, कैसे पहले से जानते थे। बुधायन सूत्र जो है, इसमें पाइथागोरस थ्योरम का बहुत ही पहले जिक्र किया जा चुका है। पहले क्या होते थे, यज्ञ हुआ करते थे, तो यज्ञ के लिए यज्ञ वेदी बनाई जाती थी। यज्ञ वेदी बनाते वक्त मैथमेटिकल इक्वेशंस का बहुत सटीकता से ध्यान रखा जाता था, क्योंकि उस समय ये माना जाता था कि अगर आप यज्ञ वेदी अच्छे से नहीं बनाएंगे तो आप भगवान को खुश नहीं कर पाएंगे और जो रिजल्ट्स आपको उस यज्ञ से मिलने चाहिए वो नहीं मिलेंगे। इसीलिए उनके एंगल्स को स्पेसिफिकली ध्यान में रखा जाता था। तो यज्ञ वेदी बनाए जाते, बनाए जाते वक्त जो एंगल्स डिसाइड किए जाने चाहिए उनका बुधायन सुल्ब सूत्र में जिक्र किया गया है। जो बुधायन सुल्ब सूत्र है ये सबसे ज्यादा पुराना सुल्ब सूत्र माना जाता है। टाइम ड्यूरेशन वैसे तो हमें एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन बताया जाता है कि 800 बीसी के आसपास लिखा गया रहा होगा। इसमें लिखी गई बात उससे भी पुरानी हो सकती है, क्योंकि पहले श्रुति परंपरा चला करती थी। श्रुति परंपरा के माध्यम से चीजों को लिखा नहीं जाता था, बल्कि वो जनरेशन टू जनरेशन पास किए जाते थे, जहां पे जो स्टूडेंट्स होते थे वो उन्हें उन बातों को उन्हें रटवा दिया जाता था, उन्हें याद करवा दिया जाता था और उसके बाद वो अगली जनरेशन को उसको पास ऑन कर देते थे। लिखने की परंपरा तो बहुत बाद में शुरू हुई, तो हो सकता है सुल्ब सूत्र में लिखी गई बातें उससे भी पहले की हों। जो बुधायन सुल्ब सूत्र है उसमें स्टेटमेंट दिया गया है, एक लाइन दी गई है जिसका मतलब वही है जो पाइथागोरस थ्योरम है, जो बाद में बताया गया उसके जैसा ही उसका मतलब है। एग्जाम्पल के तौर पे जो यज्ञ किए जाते थे उसमें एल्टर्स यानी कि वेदी बनाई जाती थी, तो उसमें जो फायर प्लेसेस के लिए यानी कि आग जलाने के लिए जो एंगल्स होते थे उनको बहुत ही स्पेसिफिकली डिजाइन किया जाता था। और ये जो यज्ञ वेदियाँ होती थी ये ट्रायंगल में या फिर जो ट्रेपेजिया होता है उसमें या रेक्टेंगल्स के फॉर्म में बनाए जाते थे। अब यहाँ पर देखिए उनका एक प्रिस्क्राइब्ड साइज होता था और सुल्ब सूत्र में इसके लिए एक प्रिस्क्राइब्ड साइज बताया गया और उसके लिए जो सूत्र दिया गया वो मोर एंड लेस पाइथागोरियन थ्योरम ही है। जो सूत्र है वो कुछ यूं है: दीर्घ चतुरस्या श्रेया रज्जु पार्श्वमानी तिर्गेमानी च यत पृथक भूते कृतस्य दुभयम करोति। ये स्रोत है जो बुधायन सुल्ब सूत्र में दिया गया है। इसका मतलब ये है कि भुजा ए पर जो आप वर्ग बनाते हैं और जो भुजा बी पर आप वर्ग बनाते हैं, अगर आप इसे जोड़ देंगे तो भुजा सी पर बनाए गए वर्ग के योग के यानी क्षेत्रफल जो है उसके बराबर निकल के आ जाएगा। तो यही बात इस बुधायन सुलभ सूत्र के श्लोक में भी बताई गई है, जो कि पाइथागोरस थ्योरम है। तो इसको लेकर अभी हाल फिलहाल में, वैसे ये डिबेट बहुत पुरानी है, बट हाल फिलहाल में ये डिबेट फिर से आ गई है। ये नॉलेज सबसे पहले ओल्ड बेबीलोनियन सिविलाइजेशन में देखने को मिलती है, जहां पे डायगोनल रूल यानी कि विकर्ण के नियम बताए गए हैं। बाद में इसे सुल्ब सूत्र में देखा जाता है और फिर इसे पाइथागोरस ने अपने थ्योरम के फॉर्म में दिया। लेटर ऑन इसे जो यूक्लिड की राइटिंग्स हैं उनमें स्वयं सिद्ध मान लिया गया है। तो इस तरीके से ये थ्योरम डेवलप हुआ है। तो मतलब अगर ये कहना कि हाँ पाइथागोरस ने इसको इवॉल्व किया, ये तो पूरी तरीके से गलत हो जाएगा, because इसके एविडेंसेस उसके पहले से भी हैं, इंक्लूडिंग सुल्ब सूत्र। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हत्तीस के बारे में है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी प्लान कर रही है कि हिमाचल प्रदेश सरकार की जो रिक्वेस्ट है उसको कंसीडर कर लिया जाए और हत्ती कम्युनिटी को हम लोग शेड्यूल ट्राइब का दर्जा दे दें राज्य में। ये काफ़ी क्लोज्ड कम्युनिटी है जिसका फंडामेंटल काम ये होता है कि क्रॉप्स उगाते हैं, वेजिटेबल्स, मीट, वूल, और इसी को ये वहाँ के जो छोटे बाजार हैं जिनको हाट कहा जाता है उसमें बेच देते हैं और यहीं से अपना नाम ड्राइव करते हैं हट्टीज, जो हाट में सामान बेचते हों।
हट्टी का होमलैंड हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड के बॉर्डर पे आपको मिलेगा, गिरी और टून्स जो नदी है उनके आसपास के रीजन में, और ये दोनों ही नदियाँ यमुना नदी की ट्रिब्यूटरी हैं। इनमें कास्ट सिस्टम काफ़ी रिजिड है। भाट और खास ये इनकी अपर कास्ट है, जबकि जो बधोइस हैं वो उनके नीचे आते हैं। इंटरकास्ट मैरिजेस को पूरी तरीके से ये प्रोहिबिट करते हैं, बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करते हैं। जो ट्रेडिशनल काउंसिल्स हैं वो बिल्कुल वैसे ही काम करती हैं जैसे कि हरियाणा में खाप काम करती हैं। उन्हें नाम, उन्हें दिया गया है नाम that is Kumbli या खुम्बली, ठीक है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल महाराजा सरफोजी के बारे में है। नाइनटीन सेंचुरी की एक पेंटिंग अभी हाल ही में राजा सरफोजी जी की और उनके बेटे शिवाजी की, जिसे सरस्वती महल से चुरा लिया गया था थंजाउर से, अभी हाल ही में उसे यूएसए के एक म्यूजियम में देखा गया। इसी रेफरेंस में सरफोजी न्यूज़ में आए। महाराजा सरफोजी जी के बारे में बात करते हैं। थंजाउर में जो भोसले राजा हुआ करते थे, ये उनकी डायनेस्टिक लाइन में लास्ट थे। इनका जन्म 1777 में हुआ था और इन्होंने 1832 में अपनी अंतिम सांस ली। इनके एकमात्र बेटे थे शिवाजी, जिनका शासन जो है वो 1855 तक चला। इनका कोई मेल सक्सेसर नहीं था। और आपको डलहौजी की डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की पॉलिसी अगर आपने मॉडर्न इंडिया पढ़ा हो तो मे बी आप जानते हो, काफ़ी इनफेमस थी। ब्रिटिशर्स ने ये बोल रखा था अगर आपके पास ओरिजिनल हेयर नहीं है तो आपका जो राज्य है वो ब्रिटिशर्स कब्जे में ले लेंगे और उसे ब्रिटिश इंडिया में मिक्स कर देंगे। इसी के तहत जो शिवाजी का राज्य था वो अंग्रेजों ने कब्जा लिया था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का इस्तेमाल करके। बात करते हैं महाराजा सरफोजी के कंट्रीब्यूशन के बारे में। सरस्वती महल लाइब्रेरी ये एक पैलेस लाइब्रेरी थी जिसे 1535 से 1675 के बीच में थंजाउर में जो नायक शासक हुआ करते थे उन्होंने स्टैब्लिश किया था। तो मतलब ये मामला है कि यहाँ पे अभी रोल महाराजा सरफोजी का नहीं है, ये लाइब्रेरीज तो पहले ही बना दी गई थी। हाँ, उसे एनरिच करने का काम सरफोजी जी के द्वारा किया गया। वहाँ पे priceless work, maps, dictionaries, coins, art work, ये सब उनके द्वारा ही इंस्टॉल करवाया गया। एजुकेशनल रिफॉर्म्स की बात करें तो उन्होंने नव विद्या कलानिधि शाला स्टैब्लिश किए। ये काइंड ऑफ स्कूल्स थे जहाँ पे लैंग्वेजेस, लिटरेचर्स, साइंस और आर्ट, इसके अलावा क्राफ्ट्स, ये सब सिखाए जाते थे। पैरेलली वेदास एंड शास्त्रास यानी कि वेद और शास्त्रों के बारे में भी जानकारी दी जाती थी। मेडिसिन में उन्होंने धन्वंतरी महल को स्टैब्लिश किया था। ये एक रिसर्च इंस्टीट्यूशन था जहाँ पे इंडिजीनियस मेडिसिन जो है इंडिया की ह्यूमंस एंड एनिमल्स के लिए, उसको लेकर रिसर्चेस की जाती थी कि किस प्रकार की से कौन सी हब कहाँ पे काम आती है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की बात करते हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स एक एनेक्सेशन पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की। डलहौजी ने इसको शुरू किया था। वो 1848 से 1856 के बीच में भारत का गवर्नर जनरल था। ये उसका एक फंडामेंटल आइडिया था जिसके माध्यम से वो किसी भी ऐसे राज्य को अपने कब्जे में ले लेता था और कंपनी की टेरिटरी बना देता था जिसका कोई मेल हेयर ना हो। वैसे इसमें वो राज्यों को तीन कैटेगरीज में डिवाइड करता था और उन तीन कैटेगरीज के लिए अलग अलग रूल्स होते हैं। हम इतना डिटेल में तो नहीं जाएंगे, अभी केवल इतना जानिए कि अगर किसी राज्य के पास उसका मेल हेयर नहीं है तो वो राज्य लैप्स कर जाएगा और वो कंपनी की टेरिटरी का पार्ट बन जाएगा।
यहां पर देखिए, ये प्रश्न एक बार पूछा जा चुका है UPSC के द्वारा कि क्या क्रम था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत राज्यों को एनेक्स करने का ब्रिटिशर्स का। तो ये क्रम है सतारा, जैतपुर, संभलपुर, भगत, उदयपुर, झांसी और नागपुर। इसको याद करने के लिए आप एक सिंपल सा छोटा सा कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको इमेजिन करना है कि उझाना नाम की एक जनजाति है। जनजातियों के नाम तो थोड़े अजीब ही होते हैं, तो उझाना एक जनजाति है, उनके यहाँ कोई ओकेशन है, कोई फेस्टिवल है जिसके लिए उझाना जनजाति के सभी लोग सज रहे हैं। तो आप क्या कहेंगे? आप यही तो कहेंगे कि सजय सब उझाना। यही आप कहेंगे कि जो उझाना जनजाति के हैं सभी लोग या सब लोग वो सज रहे हैं, तो सजय सब उझाना ये आप कहते हैं। इसी से आपके सारे नाम निकल जाएंगे। स से सतारा, जय से जैतपुर, स से संभलपुर, ब से भगत, उझाना में उ से उदयपुर, झा से झांसी और ना से नागपुर। तो सजय सब उझाना आप याद रखेंगे तो आपको ये सारे नाम याद रह जाएंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अनुशीलन समिति के बारे में है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने अभी हाल ही में अर्ज किया एनसीईआरटी को और बाकी की जो एजुकेशनल फ्रेटर्निटी है कि आप अनुशीलन समिति के बारे में करिकुलम में डालिए, बच्चों को पढ़ाइए। अनुशीलन समिति को फाउंड किया गया था सतीश चंद्रा, प्रमथा मित्र, अरबिंदो घोष और सरला देवी जी के द्वारा। अनुशीलन समिति एक सीक्रेट रिवोल्यूशनरी सोसाइटी थी ट्वेंटी सेंचुरी की, जो बंगाल से ऑपरेट होती थी। ये अंग्रेजों के खिलाफ कार्रवाई करते थे, छुप के रहते थे ताकि निगाह में ना आए, पकड़े ना जाएं। इनका एक फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव ये था कि भारत को आज़ाद करवाना है कॉलोनियल रूल से और अंग्रेजों को देश के बाहर खदेड़ना है। जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके दो बहुत ही प्रोमिनेंट आर्म्स थे। पहली का नाम था ढाका अनुशीलन समिति, ये ढाका से ऑपरेट होती थी। ढाका आपको पता है वर्तमान के बांग्लादेश में है। और दूसरा जुगांतर ग्रुप, ये कलकत्ता में सेंटर्ड था। मेथड बिल्कुल साफ था इनका। ये मिलिटेंट नेशनलिज्म को प्रमोट करते थे, जिसमें बॉम्बिंग की जाती थी, एसेसिनेशंस किए जाते थे, पॉलिटिकली मोटिवेटेड वायलेंस होता था। पॉलिटिकली मोटिवेटेड वायलेंस का मतलब ये है कि इस समिति के द्वारा उन्हें टारगेट किया जाता था जो बहुत ही इनफेमस होते थे। ऐसे ब्रिटिशर्स जो इंडिया में एट्रोसिटीज करते थे, लोगों को परेशान करते थे, उनको टारगेट किया जाता था इन मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। कई सारे बहुत ही फेमस लोग हैं जो अनुशीलन समिति से जुड़े रहे। देशबंधु चितरंजन दास जी, सुरेंद्रनाथ टैगोर जी, जतिन नाथ बनर्जी जी, बाघा जतिन, ये सभी लोग इससे जुड़े हुए थे। जो नेशनलिस्ट राइटिंग्स हैं एंड पब्लिकेशंस हैं अरबिंदो घोष की या बारिंद्र कुमार घोष की, जैसे कि वंदे मातरम और जुगांतर पत्रिका जिसे युगांतर भी कहा जाता है कई बार, उसका काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस था बंगाली पीपल पे, बंगाली यंगस्टर्स पे, और उसने अनुशीलन समिति को पॉपुलैरिटी गेन करने में काफ़ी मदद दी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चार ट्राइबल रिवोल्ट्स के बारे में है। पंद्रहवीं प्रेसिडेंट बनी है हमारी द्रौपदी मुर्मू जी। उनके चूंकि ये पहली ट्राइबल हैं जो कि भारत के सबसे सर्वोच्च पद पे पहुंची हैं, उसी रेफरेंस में चार ट्राइबल रिवोल्ट्स आज हमारे सामने हैं। संथाल रिवोल्यूशन ये होता है जून तीस अठारह सौ पचपन को, जहां पे दस हजार संथाल्स कान्हो मुर्मू, चांद मुर्मू, भैरव मुर्मू और सीधो मुर्मू की लीडरशिप में इकट्ठा हो जाते हैं और कंपनी रूल के खिलाफ रिवोल्ट करते हैं। जो रेवेन्यू ऑफिशियल्स थे, जमींदार थे, करप्ट लैंडर्स थे, उनके खिलाफ ये पूरा मूवमेंट चलता है। पैका रिबेलियन 1817 का बहुत ही पॉपुलर है। उड़ीसा के जो राजा थे उनको डिपोज कर दिया जाता है और उसके बाद जो सोल्जर्स थे उनके पास कोई जॉब नहीं रहती, वो अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं। तो बख्शी जगबंधु, विद्याधर महापात्रा और बारा मार्बल राय, ये सभी लोग मिलकर इन सोल्जर्स को जो खुर्दा के राजा थे मोबिलाइज करते हैं और जो कोर्ट अपराइजिंग चल रही थी पैकास को उनके साथ मिक्स कर देते हैं और फिर ब्रिटिशर्स के खिलाफ ये पैका रिबेलियन स्टार्ट होता है। कोल रिवोल्ट, कोल एक ट्राइबल पॉपुलेशन है जो छोटा नागपुर के एरिया में रहती है। इन्होंने 1831 में ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक रिवोल्ट किया था। ट्राइबल लैंड को एक्वायर किया जा रहा था, कैप्चर किया जा रहा था नॉन ट्राइबल सेटलर्स के द्वारा, जो नए लैंड लॉज के तहत वहां पर स्टैब्लिश किए जा रहे थे। तो बुद्धू भगत, जोआ भगत और मदारा महतो, इन सभी लोगों ने कोल कम्युनिटी के लोगों को इकट्ठा किया और अंग्रेजों के खिलाफ, जो खिलाफ है वो एक रिवोल्ट किया। भील अपराइजिंग, महाराष्ट्र का जो खानदेश का रीजन है वहां पे सेवाराम जी की लीडरशिप में ये अपराइजिंग होती है 1818 में। हालांकि ब्रिटिशर्स इसे बहुत ही बुरी तरीके से कुचल देते हैं। हमारा next article Mahuli group of temples के बारे में है। नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी ने अभी हाल ही में एक कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट सबमिट करी है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को इन टेम्पल्स के डेवलपमेंट को लेकर। इन्हें दक्षिण काशी के नाम से भी पुकारा जाता है। एक्चुअली में महाराष्ट्र के सतारा में माहुली एक लोकेशन है, वहीं पे ये पांच टेम्पल्स हैं। कृष्णा और वीना नदी के जहां कॉन्फ्लुएंस है, जहां पे नदियां मिलती हैं, वहीं पर ये पांच मंदिर हैं। ग्यारहवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में इनको बनाया गया था। हेमंतपंथी स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, थोड़ा नया आर्किटेक्चरल स्टाइल आपको लग रहा होगा। एक्चुअली में हेमंत पंत जो वहां देवगिरी में सियोना यादवाज हुआ करते थे, उनके प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने ही इन टेम्पल्स को फाउंड किया था। उन्हीं के नाम पर इस स्टाइल को हेमंतपंथी स्टाइल कहा जाता है। विश्वेश्वर टेम्पल जो है उसे संगम माहुली और जो रामेश्वरम, रामेश्वर टेम्पल का हिस्सा है उसे छत्र माहुली के नाम से पुकारा जाता है। यहाँ पे कुछ जो मराठा क्वींस रही हैं, जैसे कि रानी ताराबाई भोसले जी और रानी येशुबाई भोसले जी, उनकी समाधियां भी स्थित हैं। तो इस टेम्पल के बारे में आपने जान लिया। आर्टिकल अलीबाग व्हाइट अनियन के बारे में है। अलीबाग का जो व्हाइट अनियन होता है, जो कि महाराष्ट्र के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में उगाया जाता है, इसे अभी हाल ही में ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग यानी कि जीआई टैग दे दिया गया। अब मिल गई है इसे एक यूनिक आइडेंटिटी, जिसकी मदद से इसे मिल जाएगा एक वाइडर मार्केट। सिंपल सी बात है कि अगर किसी भी प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल जाए, किसी भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट को भी जीआई टैग मिल जाए, तो उसकी पहचान बढ़ जाती है और ये मान लिया जाता है कि इस स्पेसिफिक लोकेशन से आने वाली ये चीज़ स्पेशल है, उसे लोग खरीदना पसंद करते हैं और उसका एक बढ़िया सा मार्केट तैयार हो जाता है। अलीबाग जो कि एक कोस्टल टाउन है महाराष्ट्र के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ की जो सॉइल है उसमें सल्फर का कंटेंट कम है and that is the reason कि वहाँ पे जो प्याज उगाया जाता है उसमें कलर कम होता है।
स्वीट टेस्ट होता है, मीठा स्वाद होता है, काटने पर आंखों से आंसू नहीं आएंगे, प्रोटीन काफ़ी हाई होता है, फैट और फाइबर का कंटेंट भी काफ़ी बढ़िया होता है और हाई एंटीऑक्सीडेंट कंपाउंड भी इसमें पाया जाता है, जो कई तरीके की दिक्कतों में मददगार भी साबित होता है। इससे इम्यूनिटी बूस्ट होती है, रात में नींद ना आने की प्रॉब्लम भी दूर होती है, खून साफ होता है, ब्लड प्रेशर से रिलेटेड दिक्कतें कम हो जाती हैं और हीट रिलेटेड एलिमेंट, किसी को लू लग जाए उसमें भी इससे मदद मिलती है। ऐसा कहा जाता है कि जब भी लू लगती है तो जो ये सफ़ेद रंग की प्याज होती है इसे पीस के शरीर पे इसका लेप लगाया जाता है तो उससे लू की जो इफ़ेक्ट्स होते हैं वो आसानी से कंट्रोल में आ जाते हैं। तो वाइट अनियन के बहुत सारे फायदे हैं और अलीबाग का वाइट अनियन अब स्पेशल है। जीआई टैग की बात करें तो ये एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन वाली चीज़ों को दिया जाता है, ये मानकर कि उनके पास कुछ विशेष क्वालिटीज़ हैं या रेपुटेशन है बिकॉज ऑफ दिस ओरिजिन, क्योंकि वो उस जगह से पाए जाते हैं। जीआई टैग मिल जाने के बाद उसे एक साइन मिल जाता है जिससे वो उस प्लेस के ओरिजिन को आइडेंटिफाई करते हैं ताकि प्रोडक्ट आसानी से बिक सके। ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की तरह काम करता है जो Paris convention for the protection of industrial property के अंडर में आता है। यहां पर देखिए कि जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन इंडिया में है उसे एडमिनिस्टर किया जाता है geographical indications of goods registration and protection act of 1999 के तहत। इसकी एक रजिस्ट्री तैयार की जाती है जो कि चेन्नई में लोकेटेड है। कई सारे आइटम्स इसमें कवर्ड होते हैं, agriculture product, food stuff, wine और स्पिरिट ड्रिंक्स, हैंडीक्राफ्ट्स और इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स, मतलब लगभग सब कुछ कवर कर लेते हैं इसमें, जिन्हें जीआई टैग दिया जाता है। हमारा next article family courts amendment bill 2022 के बारे में है। हाल ही में इसे लोकसभा से पास किया गया है। ये संशोधन करेगा फैमिली कोर्ट्स एक्ट 1984 में।
Next article is about Chapekar brother case. देखिए, चापेकर ब्रदर केस को 125 साल पूरे हो चुके हैं, तो हो सकता है UPSC इसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछ ले। Now what was this case? देखिए, यहाँ पर तीन Chapekar brothers, that is Damodar Hari Chapekar, Balkrishna Hari Chapekar, Vasudev Hari Chapekar, इन तीनों ने मिलकर एक British official that is W C Rand को असैसिनेट कर दिया था। अब हम समझते हैं इस पूरे केस का बैकग्राउंड क्या था। देखो, आप सभी जानते हैं 1896 से 97 के बीच में एक ब्यूबोनिक प्लेग आया था। कहाँ पर? पूना में, ठीक है, जिसे हम पूना प्लेग भी कहते हैं। अब इस प्लेग को कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उस टाइम की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मतलब ब्रिटिश इंडिया ने 1897 ने क्या किया था, एक प्लेग कमेटी बनाई थी। अब देखिए, सिंपल सी बात है, ये एक डिजीज़ है, तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पर जो भी कमेटी में मेंबर्स होने चाहिए मैक्सिमम डॉक्टर्स होने चाहिए। बट ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, इस प्लेग को कंट्रोल करने के लिए जो कमेटी बनाई उसमें 800 ऑफिसर थे। नो डाउट बहुत अच्छा डिसीजन था, बट दे वर सोल्जर्स।
ठीक है, दे वर पब्लिक ऑफिशियल्स। आप सोचिए ये लोग कैसे प्लेग को कंट्रोल करेंगे। सो लिटरली उन्होंने पता क्या कंट्रोल करने की कोशिश की, they just separated the people. मतलब जैसे कोविड के टाइम पे हम नो डिस्टेंसिंग और आप कह सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कर रहे थे, उसी प्रकार से इन्होंने बहुत ही हार्श वे में फॉलो करवाया कि लोगों को उनके लव्ड वन का फ्यूनरल अटेंड करने नहीं दिए, लोगों को बाहर निकलने नहीं दिया, और भी बहुत ही खतरनाक तरीके से लोगों को दूर रखा गया। तो इससे लोगों को काफ़ी गुस्सा आने लगा। अब इस गुस्से का इस्तेमाल किसने किया? चापेकर ब्रदर ने, और इन्होंने डब्ल्यू सी रैंड को असैसिनेट कर दिया। That's it, यहाँ पर ये केस कंप्लीट हो जाता है। ओके, और याद रखिएगा ये पहला मिलिटेंट केस था 1857 रिवॉल्ट के बाद, ठीक है, जिसे कंडक्ट किया था। तो Chapekar brother case is very famous in Indian history. Okay, चलिए now let's move to the next article and it is about Mumbai Samachar. देखिए अभी रिसेंट में मुंबई समाचार न्यूज़पेपर ने, या आप कह सकते हैं मुंबई समाचार जो कि एक न्यूज़पेपर है, उसने अपनी 200 सेंचुरी सेलिब्रेट की और इस द्विशताब्दी महोत्सव को प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी अटेंड किया था। ठीक है, अब आपको लग रहा होगा ये जो मुंबई समाचार है ये एक मराठी न्यूज़पेपर होगा। जी बिल्कुल भी नहीं, ये एक गुजराती न्यूज़पेपर है। ये यहाँ पर ट्विस्ट है। आपको पता होगा कि इससे पहले हमारे सामने बॉम्बे प्रेसिडेंसी हुआ करती थी ब्रिटिश के टाइम पे, और उसमें गुजरात प्लस मुंबई और ये कैसे बॉम्बे पूरा जुड़ा हुआ था। तो उस टाइम पे इसे चालू किया गया था और इसका नाम रखा गया था मुंबई समाचार, और ये गुजराती न्यूज़पेपर था। ठीक है, जिसे पहली बार 1822 में पब्लिश किया गया था। और याद रखिएगा 1822 से लेके आज तक, that means from last 200 years, इसे कंटिन्यूअसली पब्लिश किया जा रहा है। ठीक है, एंड ये जो न्यूज़पेपर है उसके फाउंडर कौन थे? एक Parsi scholar, that is Fardunji Murzban. तो नाम याद रखिएगा, हो सकता है UPSC पूछ ले। ठीक है, और लास्ट चीज़ कि इसका मेन कंटेंट क्या था इस कंप्लीट न्यूज़पेपर का। देखिए ये एक वीकली न्यूज़पेपर था। सबसे पहली बात तो शुरू शुरू में, अब तो लाइक डेली बेसिस में आने लगे हैं, तो ये एक वीकली न्यूज़पेपर था और यहाँ पर मेनली बिजनेस रिलेटेड न्यूज़ हुआ करती थी। उस टाइम पे बिजनेस न्यूज़ क्या थी कि कितने गुड्स यहाँ पर आए हैं, कितने गुड्स वहाँ पर गए हैं, और भी जो अगर छोटी मोटी न्यूज़ हो गई तो उनको ऐड ऑन कर लिया जाता था। So this is about Mumbai Samachar, तो this you have to remember. Now the next article is about Kodavas. देखो कोडावास को याद रखिएगा कुर्ग भी कहते हैं। ठीक है, ये जो कुर्ग हैं ये आपको कर्नाटका में मिलते हैं। ठीक है, अब ये कुर्ग के जो फीचर्स हैं ना इन कंप्लीट ट्राइबल सोसाइटी के, that is very very famous और वेरी वेरी इंटरेस्टिंग टू नो। पहली बात तो ये एक वॉर लाइक ट्राइब है, मतलब यहाँ पर जो वुमेन होती हैं वो तक मिलिट्री ट्रेंड होती हैं, जैसे कि आप इस इमेज में देख ही सकते हैं। वैसे तो this is just for show, but यहाँ पर जो वुमेन होती है वो मिलिट्रीली ट्रेंड होती है, पहले इंपॉर्टेंट फीचर। दूसरा, यहाँ पर कोई भी मैरिज रिलेटेड जो इविल टाइप के रिचुअल्स होते हैं ना उनको कंडक्ट नहीं किया जाता। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर मैरिज में प्रीस्ट को नहीं बुलाया जाता, पंडित जी को नहीं बुलाया जाता है। ठीक है, दूसरी चीज़ डाउरी सिस्टम यहाँ पर नहीं होता है। ठीक है, और इसके अलावा you should remember कि जो उनकी जो लैंग्वेज है that is Kodava ताके, ठीक है, ये जो द्रविडियन ग्रुप ऑफ लैंग्वेज है उसका पार्ट है और ये एक इंडेंजर्ड लैंग्वेज है अकॉर्डिंग टू यूनेस्को। तो this fact you have to remember कि इनकी जो लैंग्वेज है that is Kodava Take, it is endangered language under UNESCO, ठीक है। और इनके कुछ फेस्टिवल्स हैं, अगर याद हो सके तो you can remember them, otherwise there is no such issue, fine.
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.